नमस्कार, आप देख रहे हैं Final Post, मैं आपका आदर्श। चिराग पासवान का अमित शाह से मुलाकात हुई है और झारखंड विधानसभा चुनाव पर चर्चा हुई है। इससे बहुत सारे सवाल निकल रहे हैं, जिसमें से एक सवाल ये है कि क्या भाजपा को लग गया है कि जैसे हरियाणा में उनकी सरकार गिर रही है और वैसे ही अन्य राज्य में भी उनकी ये हालत होगी। जैसे चिराग पासवान अपने बागी तेवर से सबको डरा रहे थे, भाजपा डर रही थी, लेकिन इसी बीच चिराग पासवान का अमित शाह से मिलना बहुत सारे प्रश्न खड़ा करता है। इसी पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हमारे एडिटर पुरुषोत्तम कुमार। स्वागत है पुरुषोत्तम आपका।
धन्यवाद आदर्श आपका।
पुरुषोत्तम, चिराग पासवान बहुत दिनों से बागी तेवर में दिख रहे हैं, उनके सरकार के हर फैसले पर उनका बागी तेवर दिखा है। इससे भाजपा उन, उनको दूर ना करके बल्कि उनसे मिल रही है। क्या क्या है इसके सियासी माने जो चिराग पासवान कल अमित शाह से दिल्ली में मिले हैं?
देखिए, सियासी मायने की जब आप बात करेंगे तो बात तो एकदम हंड्रेड परसेंट है कि अभी ऐसी स्थिति में भाजपा बिल्कुल नहीं चाहेगी कि उनसे जुड़े हुए छोटे दल हो या बड़े दल हो, उसके कोई लीडर, उसका कोई कार्यकर्ता, उसके कोई सांसद, उसके कोई विधायक किसी भी तरह से नाराज हो, क्योंकि भाजपा जिस स्थिति में आज के दौर में है, सेंट्रल गवर्नमेंट की स्थिति आप जान रहे हैं कि दो बैसाखियों पर सरकार चल रही है, हरियाणा का एग्जिट पोल बता ही रहा है, कोशिश की जा रही है।
जी जी। जी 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 जी। जी। नीतीश कुमार को बार बार मनाने की कोशिश की जा रही है।
नीतीश कुमार की अभी भी चुप्पी बरकरार है, नीतीश कुमार मान रहे हैं कि नहीं मान रहे हैं ये भी एक सवाल है।
जी।
तो भाजपा ऐसी स्थिति में बिल्कुल नहीं चाहेगी कि चिराग पासवान का बागी तेवर बागी रूप ले ले, वो झारखंड में अलग विधानसभा का चुनाव लड़े, क्योंकि हरियाणा का एग्जिट पोल सबके सामने है। तो भाजपा को यह डर सताने लगा है कि अगर हरियाणा जैसा ही हाल दूसरे जगह हो गया, जब हमारे सहयोगी दल ही हमसे अलग होकर के चुनाव दूसरे स्टेट में लड़ेंगे, तो फिर वोटों का जो डिवीजन है, वोटों का जो बंदरबाट होगा, वो इन्हीं लोगों के बीच में हो जाएगा।
जी जी। इससे पहले चिराग पासवान ने 2020 में खेला करके दिखा दिया है नीतीश कुमार को।
हाँ, नीतीश कुमार को।
जी जी।
तो चिराग पासवान का जो अपना छः सात परसेंट का वोट बैंक है, जो बिहार में सात परसेंट आठ परसेंट जो भी वोट बैंक है, वो वोट बैंक उनका अपना है और उस वोट बैंक के सहारे वो बिल्कुल खेला कर सकते हैं।
जी जी।
नीतीश कुमार का क्या हाल किया उन्होंने देखा। तो झारखंड चुनाव में जिस तरह से चिराग पासवान ने कह दिया कि हम अकेले अपने दम पर चुनाव लड़ेंगे, तो देखना ये बड़ा दिलचस्प होगा कि अगर चिराग पासवान अकेले चुनाव लड़ते हैं तो क्या होता, भाजपा एनडीए गठबंधन के वोटों का बंदरबाट होता और इससे फायदा किसको होता, विपक्ष को फायदा होता।
जी। जी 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 जी। विपक्ष को, जी बिल्कुल।
तो ऐसी स्थिति में भाजपा कभी नहीं चाहेगी कि चिराग पासवान को इस समय उनकी नारा, नाराजगी उनकी दूर करने की कोशिश की जाएगी और कभी नहीं चाहेगी कि इनको बागी ही रहने दिया जाए।
दूर किया जाए।
आपने देखा कि पशुपति नाथ पारस जो है, चिराग के चाचा, उनको भी भाजपा ने खुश किया, बुलाया, हाँ, अमित शाह से मिला, क्या डील हुई, कितनी सीटें विधानसभा में दी जाएंगी, उनको राज्यपाल बनाया जाएगा कि उपराष्ट्रपति बनाया जाएगा, तमाम तरह की चीज़ें हैं, उन पर अटकलें लगी हुई हैं, लेकिन सबको खुश करने में भाजपा लगी हुई है।
जी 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 जी। जी जी, उन भी अमित शाह मिले उनसे। जी। जी जी जी।
आपने देखा कि जेपी नड्डा पिछले बार आए, नीतीश कुमार से मिले, इस बार आए, मुलाकात तो नहीं हुई, लेकिन चीज़ें स्टेबल करने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि झारखंड का विधानसभा चुनाव हरियाणा का विधानसभा चुनाव, ये जो तीन चार राज्यों में और महाराष्ट्र का विधानसभा चुनाव, इसका जो रिजल्ट आएगा वही डिपेंड करेगा कि बिहार की क्या स्थिति होगी।
जी जी।
और बिहार चुनाव इस उप जो विधानसभा का चुनाव होने जा रहा है, इस चुनाव में बिहार एक ऐसी कड़ी है जहां अगर गठबंधन में छेड़छाड़ होती है तो इसका डायरेक्ट इफेक्ट सेंट्रल गवर्नमेंट पे पड़ेगा।
जी जी। जी जी। जी जी बिल्कुल जी।
अगर नीतीश कुमार नाराज होकर के अपनी चुप्पी तोड़ते हुए चाचा भतीजा एक साथ आ जाते हैं, तेजस्वी यादव के साथ आ जाते हैं, तो फिर खेल ही दूसरा होगा। तो एकदम हंड्रेड परसेंट उसका इफेक्ट सेंट्रल गवर्नमेंट में पड़ेगा। तो सेंट्रल गवर्नमेंट में जो लीड कर रही है भाजपा, वो कभी नहीं चाहेगी कि दरकरार हो, तकरार हो, आपसी मतभेद हो, उन सबको ठीक करके चलने, स्टेबल करके चलने में।
जी जी। जी जी।
देखिए, भाजपा दो जगह लड़ रही है, एक अपने सहयोगी दलों से भी लड़ रही है, रणनीति भी बना रही है, कूटनीति भी बना रही है, उधर जो उनकी मातृशक्ति कहें आरएसएस है, उससे भी लड़ाई है, अंदरूनी खटपट उससे भी बनी हुई है।
जी जी। जी जी। जी जी जी। दोनों दोनों। जी जी बिल्कुल। जी।
तो इन दोनों जगहों के लड़ाई में भाजपा अपने आप को आगामी विधानसभा चुनाव तक कितना स्टेबल रखती है, ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा।
तो क्या क्या सर भाजपा शुरू से हमें जब से 2014 में सत्ता में आई तब से रीजनल पार्टियों को अनदेखी की है। रीजनल पार्टियों को उतना भाव नहीं है जितना अभी मिल रहा है तो क्या भाजपा का शीर्ष नेतृत्व कमजोर हो गया है कि इनको भाव देना पड़ रहा है?
देखिए, भाजपा के बारे में कहा जाता है कि जो स्टेट लेवल की पार्टियां हैं, जो रीजनल पार्टियां हैं, उसको भाजपा दीमक की तरह चाट जाती है।
जी जी। जी जी।
आपने महाराष्ट्र में देखा, आपने चिराग की पार्टी को देखा।
जी। जी लेकिन अब इतने बागी तेवर दिखाने के बाद भी उनके साथ रहा जा रहा है।
देखिए, आप जब पिछले चार पाँच महीने का लोकसभा चुनाव के बाद का कार्यकाल नरेंद्र मोदी का देखिएगा, तो जो भी चीज़ें आई, जो भी स्कीम आया, योजनाएं आई, रूल लॉ, जो भी चीज़ इंप्लीमेंट हुए, उन सब चीज़ों में आप देखिएगा कि कभी पीछे हटना पड़ा, कभी संशोधन, सब में अड़चन लगी, कभी संशोधन करना पड़ा।
जी। जी जी। सब में अड़चन लगी है। जी जी।
ये बड़ा आश्चर्यचकित करने वाला, अचंभित करने वाला बात है कि नरेंद्र मोदी की सरकार को अपने लिए गए फैसले पर पुनर्विचार करना पड़ रहा है, ये वापस लेना पड़ रहा है।
वापस लेना पड़ रहा है फैसला।
ये पिछले दस सालों में नहीं देखा गया था।
नहीं देखा गया।
नरेंद्र मोदी की तो सरकार वो सरकार है जो रात में लाइव आकर के सीधे कह देती है कि आज से नोटबंदी लागू, आज से कोरोना में घर से बाहर नहीं निकलना।
बंद बंद। मतलब मतलब शीर्ष नेतृत्व अब कमजोर हो गया है।
देखिए, बिल्कुल शीर्ष नेतृत्व अपने दम पर, अपने बलबूते कोई डिसीजन नहीं ले सकती है। कारण क्या है कि शीर्ष नेतृत्व के साथ साथ जो सहयोगी दल हैं, जो सरकार बनाने में महत्वपूर्ण योगदान रख रहे हैं, और शीर्ष नेतृत्व को भी पता है कि अगर जो महत्वपूर्ण योगदान रख रहे हैं, जो दल हैं, घटक दल हैं हमारे, वो हमसे हट जाते हैं तो फिर पाँच साल की जो ये सत्ता है, सेंट्रल की सत्ता है, उससे हमको हट जाना पड़ेगा, उससे हमको उस कुर्सी को, सिंहासन को छोड़ देने पड़ेगा।
जी जी।
तो नरेंद्र मोदी सिंहासन इंपॉर्टेंट है और सिंहासन को अगर बरकरार रखना है, प्रधानमंत्री की कुर्सी बचा करके रखनी है, तो एक तरफ आरएसएस से भी सहमति बनाकर चलना होगा, दूसरी तरफ घटक दल से भी सहमति बना करके चलना होगा।
जी जी। और भाजपा दो जगह लड़ रहे हैं।
और आप देख लीजिएगा कि इसका इफेक्ट बिहार विधानसभा चुनाव में अगर चीज़ें स्टेबल नहीं होती हैं, घटक दलों को एक साथ नहीं लाया जाता है, तो बिहार विधानसभा चुनाव में जो कुछ भी होगा, अगर घटक दल साथ नहीं आती है, सीट शेयरिंग का फॉर्मूला मन मुताबिक तय नहीं होता है, तो भारी खामियाजा भुगतना पड़ेगा।
जी जी।
और बिहार में अगर कुछ एनडीए गठबंधन में रार आती है, टूट फूट होती है, तो इसका सीधा इफेक्ट सेंट्रल पे पड़ेगा।
जी जी। जी भाजपा अब दो जगह लड़ रही है, एक विपक्ष से एक अंदर।
हाँ।
पहले भाजपा के शीर्ष नेतृत्व से कोई फरमान आता था तो कार्यकर्ता चुपचाप सर झुका के उसके मान लेते थे, लेकिन अब कार्यकर्ता खुद विरोध का बिगुल बजा रहे हैं, बोल रहे हैं कि नहीं मैं इसको नहीं मंजूर कर रहा हूँ।
देखिए, आप पिछले बार जो जेपी नड्डा आए थे, इन्हीं सब चीज़ों पर चर्चा हुई।
जी जी।
बात हुई कि आप कार्यकर्ता बना रहे हैं, लेकिन चुनावी जो हमले हो रहे हैं, जो चुनाव के समय में हमारे ऊपर हमले हो रहे हैं, आप उसका जवाब नहीं दे पा रहे हैं, आप डोर टू डोर नहीं जा पा रहे हैं, आप पब्लिक मीटिंग नहीं कर पा रहे हैं, तो आप भले कमजोर हैं लेकिन अपने नेतृत्व की क्षमता को बरकरार रखिए।
जी जी।
राजनीतिक रूप से क्या बयानबाजी करना है उसको तैयार रखिए, आपको डरना नहीं है। इन्हीं सब चीज़ों पर चर्चा, आपको एक रहना है। भाजपा के जो शीर्ष नेतृत्व हैं, अब बिहार का एग्जाम्पल देख लीजिए, सम्राट चौधरी को लेकर के क्या कुछ हुआ।
जी जी।
सम्राट चौधरी पर तमाम तरह के आरोप लगे कि ये कुशवाहा समाज से हैं लेकिन वोट को कन्वर्ट नहीं कर पाए हैं, तो ऐसी स्थिति में सम्राट चौधरी को कुर्सी छोड़ देना होगा।
जी जी। जी जी कन्वर्ट नहीं कर पा रहे। जी अपने पद छोड़ना पड़ा।
हाँ, नीतीश की नाराजगी हुई, अध्यक्ष का पद तो चला गया, लेकिन उप मुख्यमंत्री के कुर्सी पर बरकरार हैं।
जी जी।
तो भाजपा ने उनको भी समय दिया है, कहा है कि नहीं कोई कहीं नहीं जाएगा, सबको एक साथ मिलकर के काम करना है, सुधार लाना है।
जी जी। सुधार लाना है।
तो भाजपा एक तरफ अपने आप को फिर से ठीक करने में भी लगी हुई है।
जी सर, अब हम बिहार विधानसभा चुनाव की बात कर रहे हैं। दो हज़ार पच्चीस में ऐसे सुना जा रहा है, कहा जा रहा है कि पहले ही चुनाव होगी, फरवरी में ही चुनाव हो जाएगी।
हाँ, फरवरी में चुनाव हुआ,
इसी में आज बहुत बड़ा फैसला आया है, तेजस्वी यादव, तेज प्रताप यादव, लालू यादव तीनों को जमानत मिल गई है। एक एक लाख रुपया के जमा करने के बाद, जुर्माना देने के बाद मिल मिल गई।
जमा करना, जुर्माना देने के बाद।
इस पे क्या असर पड़ेगा बिहार विधानसभा चुनाव में?
देखिए, जो पॉलिटिकल स्ट्रेटजिस्ट हैं, जो बिहार को कवर करने वाले बड़े बड़े एंकर हैं, उन सब का मानना और साइकोलॉजिस्ट का मानना था कि अगर बिहार विधानसभा चुनाव होने के पहले तेजस्वी यादव को जेल हो जाता है तो आरजेडी ऐसे ही कमजोर पड़ जाएगी और इसका फायदा एनडीए गठबंधन को होगा, उधर प्रशांत किशोर की भी बात चल रही है, उनको होगा, तो इस पर विराम लग गया।
जी जी। जी जी। जी जी।
तेजस्वी यादव को जो आज बेल मिला है, उस बेल से ये चीजें निकल करके आई हैं कि तेजस्वी यादव मजबूत होते जा रहे हैं।
एक माइंडसेट बनाया जा रहा था कि आरजेडी अब कहीं लड़ाई में नहीं है, और पीके बार बार यही हमला कर रहे हैं कि मेरी लड़ाई तो आरजेडी से है ही नहीं, भाजपा से है, एनडीए से है।
नहीं है, है ही नहीं भाजपा। हाँ, तो ये जो रणनीति का हिस्सा था, इसमें तेजस्वी यादव का बेल मिल जाना, लोगों के बीच ये मैसेज गया है कि तेजस्वी अब जेल नहीं जा रहे हैं, तेजस्वी का जेल जाने पर विराम लग गया है।
नहीं जाएँगे।
तो तेजस्वी अब जिस तरह से वो यात्रा पर निकले थे, हाँ, अभी तो इन सब चीज़ों पे हम बात कर रहे हैं, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है बिहार का बाढ़।
जी जी। जी जी।
कोई नेता आपको नहीं देखने को मिल रहा होगा।
जी जी।
प्रशांत किशोर का ना मोटरसाइकिल पीला वाला आपको दिखता होगा, ना प्रशांत किशोर बाढ़ में दिखते होंगे।
नहीं नहीं, कहीं नहीं दिख रहा। जी।
सब लोग अपना अपना सीट शेयरिंग का फार्मूला और किस जाति के किस नेता को टिकट दे दे ताकि वो चुनाव निकल जाए हमारा, बिहार विधानसभा का चुनाव हम जीत ले, वो छोटी से छोटी पार्टी जीतन राम मांझी की हो तब और बड़ी से बड़ी पार्टी भाजपा हो तब, इसी पर लगी है, बाढ़ पर किसी का ध्यान नहीं।
जी। जी जी। इसी चर्चा
ऐसे बीच तेजस्वी यादव का बेल हो जाना, तेज प्रताप यादव का बेल हो जाना, साफ तौर पे सियासी महकमे में हड़कंप मचाने वाली चीज़ है। अब सबको लग गया है कि बंदा तो लड़ेगा, सामने से लड़ेगा और सिंगल लीडर है बिहार का यूथ लीडर जो अकेले लड़ेगा, एनर्जेटिक लीडर जो अकेले लड़ेगा।
एनर्जेटिक लीडर,
तो तमाम तरफ गठबंधन है। अभी की स्थिति देख लीजिए, एनडीए गठबंधन को देख लीजिए, नीतीश हैं, चिराग हैं, मांझी हैं, उधर भाजपा है, ये सब लोग एक साथ है। इधर प्रशांत किशोर का अपना जोर तोड़ की रणनीति अलग है, तमाम आईएएस आईपीएस के ऑफिसर्स हैं, पुराने नेता लोग हैं जो चिराग पासवान के पार्टी में थे, वो अब इसमें आ गए, सभी पार्टियों से घूम के आए हैं।
सभी पार्टियों से घूम के आए हैं।
इन सब के बावजूद अगर आपके सामने कोई एक खड़ा है जो अकेले चुनाव लड़ने की कुव्वत रखता है, वो तेजस्वी यादव है। इट डजेंट मैटर कि मुकेश सहनी के साथ उनके डील होती है, आगे क्या कुछ होता है, लेकिन तेजस्वी यादव इन सबके सामने अकेले खड़ा है तो चुनावी रणनीति जो बन रही है, राजनीति जो है, उसमें हड़कंप मच गया है कि भाई तेजस्वी यादव को बेल मिल गया है, अब नया खेल बिहार में शुरू होगा।
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका।
धन्यवाद आपका।
जैसे कि आपने देखा चिराग पासवान का अमित शाह से मिलने का क्या वजह था, इसके क्या परिणाम होंगे और आने वाले विधानसभा चुनाव में ऐसे में तेजस्वी यादव का बेल मिल जाना भाजपा के लिए कितनी मुश्किल होगी। देखते रहिए Final Post. बहुत बहुत धन्यवाद।